नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि कौशल और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक। उत्तराखंड में जो पिछले कई दिनों से जो है आयुर्वेदिक मेडिकल कोर्स के जो स्टूडेंट हैं वो जो है हड़ताल पे हैं। हड़ताल की जो मुख्य वजह बताई जा रही है वो ये है कि उन लोगों की जो फ़ीस है वो 80,000 से बढ़ा के जो है 2,15,000 पर ईयर कर दी गई है और उनका प्रदर्शन जो है पिछले 50 दिनों से लगातार जारी है। हमारे साथ बात करने के लिए हैं वो स्टूडेंट्स जो बताएंगे कि आखिर प्राइवेट कॉलेजेस जो है अपनी मनमानी किस तरीके से कर रहे हैं और इसका जो है पूरा असर उनकी ज़िंदगियों पे कैसे जा रहा है।
14 अक्टूबर 2015 में शासन से एक आदेश जारी होता है जिसमें ये लिखा रहता है कि आपका जो शुल्क है वो 80,000 से बढ़ा करके 2,15,000 कर दिया गया है। इसको लेकर सर जो हमारे सीनियर्स हैं डॉक्टर ललित मोहन तिवारी, वो रिट पिटीशन दायर करते हैं नैनीताल हाई कोर्ट में, जिस पे हमें 28 दिसंबर 2016 पर स्टे मिल जाता है, जो आपका शासन आदेश वो 14 अक्टूबर 2015 पे मिला था। ठीक है सर। उसको सुनते सुनते एक साल बीतने के बाद 9 जुलाई 2018 में सिंगल बेंच से ये जजमेंट आता है कि आपने सुप्रीम कोर्ट की एक गाइडलाइन होती है जिसमें फी फिक्सेशन कमेटी, शुल्क निर्धारण समिति को बनाया जाता है, जो तय करती है किसी भी प्रदेश में किसी भी संस्था में कोई भी कोर्स हो, आपका मेडिकल हो, पैरामेडिकल हो, इंजीनियर हो, कोई भी हो, उसका शुल्क कितना होना चाहिए और कितना नहीं होना चाहिए, वो केवल एक फ़ी फिक्सेशन कमेटी ही तय कर सकती है। ये सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन है। उत्तराखंड आयुर्वेद यूनिवर्सिटी जो हमारी हर्रावाला में स्थित है सर, वो कम से कम 10 ऑर्डर निकालती है सर। 12 अक्टूबर, 17 नवंबर, 22 नवंबर, 27 अप्रैल, 5 अक्टूबर, सर दुनिया भर के ऑर्डर पे ऑर्डर निकलते हैं, लेकिन धरातल पे कुछ नहीं होता। कॉलेज वाले फिर भी अपनी मनमानी पे उतरे हुए होते हैं। उसके बाद सर हम पिछले 50 दिन से, 47 दिन से सर, 47 दिन से हम हंगर स्ट्राइक कर रहे हैं सर। किस चीज़ के लिए कर रहे हैं सर? ये बहुत बड़ी शर्मनाक बात होगी कि हम एक कोर्ट का ऑर्डर सर, संवैधानिक हक है हमारा सर, संविधान ने दिया है, उसको मनाने के लिए हम सर हंगर स्ट्राइक पर बैठे हुए हैं। जिस संविधान की कसमें खाकर सर ये जो पॉलिटिशियन है ये सर शपथ ग्रहण करते हैं सर, उस संविधान को ये सर नहीं मानते।
ये लगभग 3,500 आयुर्वेद के छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। इसमें देखने लायक बात है कौन इसके पीछे है, ये मैनेजमेंट कौन चला रहे ये आयुर्वेद के संस्थान। एक तो patanjali आयुर्वेद विज्ञान संस्था है जिसका baba ramdev और आचार्य बालकृष्ण उसके पीछे है। एक हिमालय जो आयुर्वेद कॉलेज है उसके पीछे जो है आरुषि निशांक है, जिनका यहाँ मानव संसाधन मंत्री जो है केंद्र का, उनका बेटी है। दूसरा जो doon institute है वो वहाँ का जो आयुष मंत्री है उनका बेटा उससे जुड़ा हुआ है, और एक वहाँ का जो प्राइवेट जो इंस्टीट्यूशंस है उसका जो प्रेसिडेंट है वो चला रही है।
जो प्राइवेटाइजेशन हो रहा है मेडिकल एजुकेशन का, इसको लेके हम शुरू से ही समय समय पर आवाज़ उठाते रहे हैं। अभी इस टाइम पे 80 मेडिकल कॉलेजेस ऐसे हैं जो इस तरह की स्ट्रगल कर रहे हैं पूरे देश भर में, जहां पे प्राइवेट कॉलेजेस ने जहां तो फीस बहुत बढ़ा दी है, जहां प्राइवेट कॉलेजेस के पास कोई इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था लेकिन डिग्री स्टार्ट कर दी है, और वो ऐसा एक पूरा का पूरा नेक्सस बन गया है प्राइवेट कॉलेजेस का जो अब किसी को नहीं मानता। वो सरकार को नहीं मानता है, वो किसी रेगुलेशन को नहीं मानता है, वो सुप्रीम कोर्ट को नहीं मानता है। उनका अपना एक बड़ा नेटवर्क है और वो अपने अकॉर्डिंग जैसे उनको मन करता है वैसे वो काम करते हैं। क्यों? क्योंकि उनके पास इतना पैसा है, इतनी पकड़ है उनकी सरकार में, तो ये इतने पावरफुल लोग हैं कि इनके पास आप कोई भी ऑर्डर लेके चले जाओ, ये नहीं मानते उसको। तो ये जो अनरेगुलेटेड है पूरा का पूरा प्राइवेट सेक्टर, और जो गुंडागर्दी कर रहा है अपने डंडे के जोर पे, अब कह रहा है कि जहाँ तो यहाँ पे पढ़ो चुपचाप पैसे देते हुए, नहीं तो तुम्हें मारेंगे, जैसा इन बच्चों के साथ हुआ है। इनको छातियों पे लातें मारी गई हैं, सफोकेटेड हुए हैं, ICUs में एडमिट हुए हैं ये बच्चे। क्यों हुए हैं? सिर्फ इसलिए कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, सरकार ने कहा है कि फ़ीस कम लो तो फ़ीस कम ले लो, इतना कहने पे आप उनको जो जान से मारने की कोशिश कर रहे हो। तो ये जो अनरेगुलेटेड सेक्टर है, इसके खिलाफ हम पिछले कई सालों से लड़ रहे हैं कि ये प्राइवेट सेक्टर अगर इसी तरह से बढ़ता रहेगा तो ये और विनाश करेगा आगे जाके, और जो भी इसके खिलाफ बोलने की कोशिश करेगा उसे मारा जाएगा।
उच्च न्यायालय का जो आदेश है उसमें स्पष्ट लिखा है कि जो भी आगे फी कमीशन कमेटी जो है फीस पर तय करेगी वो प्रॉस्पेक्टिव एफर्ट आगे से होगा, पीछे का जो एडमिशन है उसके लिए नहीं होगा। इसमें जो ये मैनेजमेंट है उसको पीछे से लागू कर रहे और छात्रों का भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रहे। इसके ये सिर्फ उत्तराखंड का ही बात नहीं है, प्राइवेट मैनेजमेंट्स पूरा देश भर में इस तरीके से कर रहे हैं।
बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने लोन सैंक्शन कराया ये बैंक से। अब ये बताइए, जो बैंक फर्स्ट ईयर या सेकंड ईयर में 80,000 के हिसाब से लोन सैंक्शन कर रही है, वो थर्ड ईयर में 2.5 लाख के हिसाब या 2,15,000 के हिसाब से लोन सैंक्शन नहीं कर रही है। तो उस टाइम में एक स्टूडेंट, आम स्टूडेंट के लिए कोर्स छोड़ने से अलावा और कुछ नहीं बचता। तो ये सिचुएशन कम से कम 60% स्टूडेंटों के साथ है। जितने हम स्टूडेंट्स हैं, 3500 स्टूडेंट हैं, 3500 स्टूडेंट अफेक्टेड है इसमें। इसमें ना 60% स्टूडेंट का यही हाल है कि ये लोन से पढ़ रहे हैं और लोन अभी ग्रांट नहीं कर रही है बैंक के। तो अब क्या करेंगे स्टूडेंट, ये सबसे बड़ी चुनौती है।
मैं इन बच्चों के साथ इसलिए खड़ा हूं क्योंकि मुझे पता है कि आज जो इन्होंने करने की कोशिश की है, हालांकि इसके लिए इन्होंने बहुत बड़ा रिस्क लिया है, लेकिन ये रिस्क अगर इस देश में एजुकेशन सिस्टम को बचाना है, अगर इस देश में शिक्षा को बचाना है, तो उसके लिए ये रिस्क बहुत ज़रूरी है और हम इनके साथ खड़े हैं और इनके साथ लड़ते रहेंगे जब तक कि ये शिक्षा का जो पैटर्न है ये प्राइवेट जो गुंडे हैं उनके हाथों से छीन कर पब्लिक सेक्टर में जैसे पढ़ाई कराई जाती है वैसे जब तक नहीं होगी हम इनके साथ खड़े रहेंगे।